हलो फ्रेंज, वेलकम टू मैं चानल देवजी के ट्रेक्स फ्रेंज आज की इस वीडियो में हम लोग गुप्त समराज का सेकेंड पार्ट पढ़ेंगे और इस पार्ट में हम लोग 100 से जादा आपजेक्टिव कोश्चन का एक टेश्पेपल लगाएंगे इसके पहले हमने पार्ट वन अपलोड कर दिया है और वो पार्ट वन आपका थियोरी के माध्यम सथा आथा थियोरी माध्यम में हमने आपको बताया है इस ट्रेक्चर के माध्यम से बताया है बहुत ही अच्छी तरीके से बताया है मतलब कोई भी कोशन आपका छूट नहीं सकता है अगर आप किसी भी एकजाम की त्यारी कर रहा है तो आप फर्स्ट पार्ट जरूर देखेगा फर्स्ट पार्ट की जो आपकी लिंक है आपकी इसी डिस्क्रेप्शन बार्ट से नीचे मिल जाएगी तो आप फर्स्ट पार्ट देख लीजिएगा तो आपको जो ये 100 प्रस्ट प्रस्ट लगाएंगे बिल्कुल इजी से लगा लेंगे तो चलते हैं आप आपर स्टार्ट करते हैं और अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल से जूट सकते हैं बहतरीन त्यारी कर सकते हैं चलिए आपका पहला कोशन कहा रहा है पहला ग्यात गुप्त सासक कौन था ? आप्शन राइट आपका हो जाएगा अप्सन आपका भी अर्थास्तिरी गुप्त हो जाएगा ठीके नेश कोचन आपसे याँ पर कह रहा है कि प्रिसिद्ध गुप्त समवत निम्लिखित में से किस वर्ष से सुरू किया गया था आपका जो गुप्त समवत था आपका कब से सुरू किया गया अप्सन राइट आप कि जिलाजने के के सिलालेख में किसकी उपलब्धिया वर्डित के जिंवे बारत का नेपूलियन के आजाता है लिचों वैहा दैहित्र किसे कहा यह कहते हैं आपके समुद्र गुप्त को ही बोलते हैं ठीके समुद्र गुप्त को बोलते हैं देखिए आप लोगों ने गुप्त समराज पढ़ा होगा बहुत यह बहुत आप 25 प्रस्ट निकाल पाएंगे लेकिन यहां पर आपके 100 प्रस्ट भी बन सकते हैं आप सोच लीज जैसे कि आपका नेपोलियन बोना पार्ड था उसकी तुलना आपकी यहां पर की गई है और था तो उसके बिजय अभियान के मतलब के अनुसार तो आपका भारत का नेपोलियन किसे कहते हैं जैसे कि आपका नेपोलियन बोना पार्ड था उसकी तुलना पार्ड था पार्ड राजा किसे कहते हैं यहां पर सी हो जाएगा चंद गुप्त दुथी ठीके यह आपके पहले राजा थे जिनोंने विक्रमदित की उपादी धारण की थी अप्सन राइट आपका सी हो जाएगा यहां पर कोशन आपसे अगला कह रहा है कि चंद गुप्त दुथी और किस नाम से जाना जाता था अर्थात जो आपके चंद गुप्त दुथी थी वो किस नाम से जाना जाते थी तो नौक आप्सन राइट आपके यहां पर क्या हो जाएगा आपका सी हो जाएगा अर्थात विक्रमदित की नाम से जानते थी ठीके विक्रमदित की नाम से जानते थी नेस कोशन आपसे यहा अब आलूकर हоды तो ऊप्सवन आपका सूंदर्श न सांघुनर तो ऊप्साफर नसमसिजदन या ककले गवित कर भारे तो ऊफकालिदास नियुलकर में आधते हीरा राजकյाक कि पूर्फे आपका सी अथा चंद गुप्त विक्रमा दिती ठीक है अपस्टन आपका सी हो जाएगा नेश कोचन आप से यहां पर कह रहा है कि निम्भिखित में से कौन सी साहितिक रचना सास्त्री संस्कत साहित से सम्मंदीत है यह आपकी जो रचना है आपकी यह सम्मंदीत है आपके इदास की द्वारा आपकी रचित की गई है आपको बता दें कि गुप्त सम्म्राज में जो हमने पढ़ाया था तो वहां पर आपके नौरतन अथा नौ लोग थे ठीक है बड़े अच्छे से पढ़ाया था आप लोग पिछला वीडियो देख लिए ने फरस्ट पार्ट नि दिये थे ठीक है ना उनी के नौरतनों में आपके सामिल थे जो कि धनवंतर नेश कोछन आपसे कह रहा है याँ पर कि गुप्त वंस का वह राजा कौन था जिसने हूडों को भारत पर आक्मण करने से रोका था ये रोके थे अपसना आपका सी इसकंद गुप्त ठीक है इसक आपसे हाँ पर कि रोमन समराज के साथ भारत का व्यापार रोम पर किसके द्वारा आक्रमन के साथ समाप्त हो गया था ये आपका जो समाप्त हुआ था रोमन पर ये समाप्त हुआ था अपसना आपका सी अर्था आत होडों द्वारा आपका ये समाप्त हुआ गया था ठीक कोशन आप से कह रहा है आजंता की चित्रकला कृतियों में वर्डित कतानक है अथा जो आजंता की चित्रकला है उसमें किसको वर्डित किया गया है यह वर्डित किया गया है आपके जातक कताओं को आप समाप्त करते हैं हम आपको जितना भी पढ़ाते हैं जो भी कोश्चन आया हुए हैं अभी तक सब का टेस्ट पेपर आपको एक ही वीडियो में आपर समाप्त करते हैं कोश्चन अबला कह रहा है आपर कि आजंता चित्रकारी की विशय वस्तु निमलिहित में से किस सम्मंदित है किस सम्मंदित है आपके जातक कथा आपका बी हो जाएगा बहुत धर्मे क्योंकि बहुत धर्मे ही आपका जातक कथा से सम्मंदित है निसकर आपसे कि किसके सासनकाल के दौरान आजंता की गूफाएं निर्मित की गई तो किसके सासनकाल में, 19 आपसन राइट आपके यहाँ पर एभ हो जाएगा, गुप्त काल में आपके आजनता की गुफावए निर्मित की गई थी, नेस कर्स्टन आपसे कह रहा है, कि गुप्त राजवंस किस लिए प्रिशित्था, तो गुप्त वंस आपके जो प्रिशित् गया था, कि जो गुप्त काल में चान्दी के सिक्के चलते थे, उनको बोलते क्या थे, उन्हें बोलते थे, रूप्यक, क्या बोलते थे, रूप्यक बोलते थे, नेस कोचन आपसे यहाँ पर कह रहा है, कि गुप्त काल में किस धात के सरवादिक सिक्के जारी किये गए थे, गुप्त काल में किस धात के सरवादिक सिक्के जारी किये गए 22 का अपसन राइट आपके याँ पर हो जाएगा कौनसा ए नमबर अर्थात सोने की सिक्के जारी किये गए थे वहाई पर अगर बात करें सुध्य सोने की सिक्के किस ने जारी किया था तो विम कटपरसिस ने जारी किया था जो कि कुशाणवंस के राजा थे निसकोचन आपसे कह रहा है कि गुप्त सासन के दौरान निमलिखित में से ऐसा ब्यक्ति कौन था जो एक महान खगोल विज्ञानी तथा गड़तक था खगोल विज्ञानी तथा गड़तक था कौन था आपका तो तेशक उप्सन आपका यहाँ पर सी आरे भट थे ठीके आरे भट्टी अर्थात यहाँ पर निसकोचिन को राती है कि गुप्त सासकों की सरकारी या कह सकते हैं कि दरवारी भासा क्या थी गुप्त सासकों की भाई क्या थी तो उनके भासाति आपकी संस्क्रत अपका डी सही हो जाएगा निसकर आपसे सुन की खोज किसने की थी तो अभी आपको बताया कि आपका जो आरे भट्टी थे इन्होंने खगोली या था थी आपके कई आपकी खोज इन्होंने किया है आर रहित मतलब उसमें जंग नहीं लगती है ठीक है ऐसे आपके धातु से बनाया गया है यह स्थापित किया किसने तो आपके आपके आपका एक गुप्त सास को ने स्थापित किया है निशकर आपसे वराहमीर कौन थे वराहमीर कौन थे तो यह भी आपके गुप्त सासक में कर सक फुर और Wes smoking यहां पर किम्रेखित में सही कौन है ज कि किससप नहीं है हिर्थातिन में से देखिए आपका चिकिसक कौन है इससे कंपको आपका 28 का स्यी चरवाक यह आप ME car Wash Jake भूर चरवांतर आपके सम्बन दीत हैं के सम्धित गया है निषक चानप वो आपके यहाँ पर दिये है अर्थात यहाँ पर कालिदास ठीके में दूतम किसे ने लिखा है कालिदास ने लिखा आपसे आपका डिस ही हो जाएगा निशकर आपसे कि पंच तंत्र का लेखक कौन है पंच तंत्र का लेखक तो आपका बिश्लू सर्मा है ठीके बिश्लू स इनन हर्मा निदा हरु आता है कि निम्राईक को ऑले ओर रोख्वार तो आपको 31 को हुआ घुं तो कवह तो अफ़िए कर से आहां को लगाएँगे अभीतग हम लो लगाया है जो आपके पूछे गए अब आपको यहां पर ट्रेस लगा रहे हैं जो आपके संभावित प्रस्ण है ठीक है क्या है आपका कि महाराज की उपाधी धारण करने वाले आरमिक गुप्त सासक कौन थे अथा जिनोंने महाराज की उपाधी या महाराजा की उपाधी ध दारण किया था ये थे आपके घटोदकच और आपके शिर्य गुप्त दोनों ही अर्थात आपसन ए और बी दोनों सही हो जाएगा नेशकोचन आप से कह रहा है कि चंद गुप्त प्रथम जिसे गुप्त समवत का प्रवर्तक माना जाता है ने गुप्त समवत कब चलाया था यह चलाया था अपसन आपका यहाँ पर 319 स्वी से आपके 320 स्वी के बीच में नेशकोचन आप से कह रहा है समवत गुप्त का प्रयाग प्रशिष्ट ले किस भासा में लिखवाया गया है किस भासा में तो थिरीक अपसन आपका भी क्योंकि हमने अबे बिताया था कि गुप्त को भारत का नेपोलियन कहा है नेशकोचन आप से कहाता है कि निम्लिकित गुप्त कालें सासकों में किसने उज्जैनी को गुप्तों की दुती राधानी बनाया था बहुत अच्छा कोर्शन है गुप्त कालें सासकों में किसने उज्जैनी को गुप्तों की दुती राधधानी बनाया था ये बनाया था 5 का अपस्वन आपका C हो जाएगा चंदगुप्त दुती ने बनाया था अपस्वन आपका C यूकी है, ठीक है? निश को चनाप से कहा रहा है, हूडो का प्रथम आक्रमड किस गुप्त सासक के समय हुआ था? ये अभी आपको बताया था? ये ववा था आपका, सेवन का उप्सन, आपका सी अर्थात ust Kind zwischen करन गुप्त के समय हुआ था हूडो का प्रथाम आक्रमड, निश आपकी इकाई थी भूम मापन की इकाई थी ठीक है अपस्वन आपका यह हो जाएगा नेश्क कर आप से कि निम्लिखित में से ऐसा कौन गुप्त यूगिन एक महान खगोल विज्ञानी और गड़तक भी था यह जिनोंने आरभट्टी ज्यान को दिया था अर्थात आपस्वन किये गए सोने के सिक्या क्या कहते थे वहाँ पर अचांदी के सिक्ये थे यहाँ पर आपके सोने के सिक्ये पूछा गया है तो सोने के सिक्ये को दीनार कहा जाता था दीनार नेश्कर आपसे यहाँ पर वर्तमान गडित में दसमलो प्रणाली अभिस्कार का स्रे निम्लिखि किस युग को जाता है यह किस युग को जाता है 11 का अपसन राइट आपका यहाँ पर हो जाएगा B अर्थात अपसन आपका गुप्त युग हो जाएगा निशकर आपसे कि निमने में से किस एक वैग्यानिक ने न्यूटन से भी पहले या बता दी थी कि प्रतभी से हर उपर फेंकी जाने वाली चीज वापर धर्थी पर आती है यह किया था 12 का अपसन आपका B अर्थात ब्रह्म गुप्त ने बहुती पहले ये खोज कर दिया था अपसन आपका B हो जाएगा निशकर आपसे कि निमने में से कौन सकों पर विजय प्राप्त करने के कारण सकार कहराने लगा था सकार यह जो सकों पर विजय प्राप्त किया था किसने तो आपके 13 का अपसन आपका C अर्थात चंद गुप्त दुती हो जाएगा अपसन आपका C निशकर आपसे किस ने अपनी बिजियों की उपलच में 18 बार असमेग यग का अनुष्ठान किया बेरी बेरी इंपोर्टिंट अपको कॉर्षयन है तो 18 बार अनुष्ठान किया था असमेग यग यह किस ने किया था तो मयूर सर्मन ठीके? यहाँ पर प्सन आपका D हो जाएगा अप्सन बी हो जाएगा निश्कराप से यहाँ पर गुप्त बंसका वाराजा कौन था जिसने हुडों को भारत पर आक्रमन करने से रोका था ये रोका था अप्सन आपका सी इसकंद गुप्त हो जाएगा ठीके इसकंद गुप्त निश्कराप से यहाँ पर कि अजनता कराकरत किस से संबंदी थे ये आपके किसे संबंदी थे आपती आ रचनकार आपके कौन है तो प्रवार सें दुती हैं ये किस संबंदी थे आपके वकाटक वन से सम्मंदीत अप्सनाप का सी हो जाएगा निसकर आपसे किस गुप्त काले सासक को कविराज का जाता है ये बहुत बार कोशन आपसे पूछा गया है कि कविराज किसे का जाता है 19 का अप्सनाप का सी हो जाएगा अर्थात समुद्र गुप्तो कभी राज भीका जाता है श्री लंका के राजा मेग वर्मन ने किस इस्थान पर भगवान बुद्ध का मंदिर बनवाने के लिए समुद्र गुप्त से अनुमती मागी थी तो समुध गुप्त से अनुमती मागी थी, यह आपके हो जाएंगे। आपसन आपका B, आथात बोधगया में, ठीक है, बोधगया में, नेशकर आपसे, गुप्त इस्थापत कला सरोत अमंदिर निम्नवि से कौन है, आथात गुप्त कालका जो सरोत अमूना या सरोत अमंदि ये आपका याव हो जाएगा और आपके इंटों का अप्रयोग सर्थम किया गया था भीतर गाउं के मंदिर में जो कि कानपुर्द यहात में पढ़ता है निसकर आपसे गुप्त काल को प्राचीन भारत का क्लासिकल यूग क्यों कहा जाता है तो क्लासिकल यूग किसलिए कहा जाता है क्यों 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 कि कह सकते हैं कि कला वा साहित छेत में अपने चरमुत्सों पर आप पहुचने के कारण इसे क्लासिकल यूग भी कहा जाता है निशकर आपसे यहाँ पर सारनात के धम्मेग इस्तूप का निर्माण किस काल में हुआ था तो धर्मेग जो की धम्मेग इस्तूप का निर्माण हुआ था ये कब हुआ था चार आपसन है तेशक आपसन आपका डी अर्थात गुप्त काल में ही हुआ था ठीक है डी नमबर निशकर आपसे सोने के सरवाधिक सिक्के किस काल में जारी किये गए थे ये जारी किये गए थे आपके बी अर्थात गुप्त काल में किये गए थे अपसर आपका भी हो जाएगा निशकर आपसे यूरूपी भासा में अनुदित या अनुदित प्रथम भार वह जacker नमबर भगवत गीथा का आपका सर्प्र्थम अनुवात किया ता निसकर आपसे सती प्रथा का प्रतेम अबिलेक साच्च प्राप्त हुआ है इसकर आप से दिल्ली में कुत्म मिनार की समय पिस्थित महरावली इस्तंबलेक का सम्मन्द किस गुप्तकाले सासक ने स्थापित किया था ये किया था सकता इसका अप्संडी चंदगुप्त दुती ने किया था कराया था इसकर आये भूमिदान में दे जाने का प्रथम अबलेकी साच Mackie सा काल में मिलता है आथा जो भूमदान में देते थे इसका जो अबलेक मिला है अर्थाnh मिला है यह मिला है आपका यह अशी स्म्रतियों में षबूछ साथ बशेकर सकते हैं कि आपके जो शिक्खेंती हैं ठीके शीयलिके सत्रक्ते शांशें क्लिक्षक में चाले हुए थे यह बनेकित्मी स्म्रतियों में किस begitu राचना गुप्टकाल में नहीं हुई है कौन सी आपकी है यहाँ पर 30 का अपका ए हो जाएगा मन इस्मृति यह आपके गुप्त कारीन रचना नहीं है लेकिन याग वलक इस्मृति आपके नरदिन और विशनिस्पृति यह आपकी गुप्त कारीन आपकी रचना है यहाँ पर देखे और भी अभी प्रसने बाकी हैं याद रखना भी वीडियो को कट मत करना यहाँ पर आपकी इसके अंसर दे दी गए हैं सास में जिस इसके अंसर दे दिये हैं अब आपको यहाँ पर एक जो पहतरीन बुक है उस बुक से आपको यहाँ पर पढ़ा रहे हैं जो कि आपके इस्पेक्टेड हैं अभी जितना पढ़ लिया है लगबग उसी का निचोड़ आपको मिलेगा कुछ अच्छे कोश्चन में देखने को मिलेंगे चलते हैं यहाँ पर कोईरा गुप्त वंस ने अवधी में सासन किया था अभी आपने पढ़ा था कोश्चन घुमा के दिया है अपसन यहाँ पर हो जाएगा आपका कौन आपसन आपका ए अर्थात 319 से 500 इसबी की बीच में आपके यहाँ पर गुप्त वंस ने यहाँ पर सासन किया है आपके भारत में नेशकर आपसे भ यह बोलते थे आपके भी आथा चंद गुप्त दुती को नाम से जानते थे जो गुप्त बोलते थे निशकर आपसे प्रिथम गुप्त सासक जिसने परम भागवत की उपाधी धारान की थी परम भागवत की उपाधी धारान करने वाले यह गुप्त सासक थे आपसन आपका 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 अप्रसिश्ट इसके संभावियान के बारे में जानकारी देता है दिलि की कुवत उलिसलाम मस्जिद के प्रांगण में प्रसिद लव इसके समृति में बर्वाया गया था ये बनवाया गया था आपके B अर्थात चंद्र के इस्मर्ती में बनवाया गया था ठीके ना एक पॉइंट याद रखना कुवत उष्वाम को भारत की पहली मस्जीत का जाता है ठीके माना जाता है और ये किस ने बनवाया था तो आपके कुटबुद्दीन एवक ने बनवाया था ठीके ना नेशकर आपसे याँ पर कि कौन सार राजवन्स हुडो के आकरमण से यतनत बिचलित हुआ था ये भी चलित हुआ था आपका सी अर्थात गुप्त समराज ठीके ना नेशकर आपसे हुडो ने भारत पर आकरमण किया था किसके असासनकाल में तो आपके सी अर्थात इसकंद गुप्त के असासनकाल में किया था अगला कोशन आपसे कह रहा है कि निमनिकित में से किस गुप्त काल ने इस हूडों पर विजय प्रापती थी हूडों पर विजय किस ने किया था अभी आपने पढ़ा था आपसंसी इसकंद गुप्त ने किया था नेशकर आपसे सग वीजेता किसे मना जाता है सग वीजेता, सग वीजेता किसे मानते हैं यहाँ पर आपका स्री चंद गुप्त दुती को मानते हैं इसकर आप से यहाँ पर गुप्त काल में उस भारती ब्यापार निमिकित में से किस एक पत्यान से संचालित होता था अर्था जो गुप्त काल में उत्तर भारती ब्यापार हुआ करता था वो किस पत्यान से संचालित होता था यह होता था आपकी तामर लिपती ठीके तामर लि आपका ए अर्था तो उस पादन से समधित के इंदर थे नेश कर आप से यहाँ पर किन निम्लिखित में से कौन गुप्तकाल में आपनी आयुरुविज्ञान विशय रचना के लिए जाना जाता है अर्था जो आयुरुविज्ञान था वो किसके कौन जाना जाता था तो 32 को आपका D आर्थात आपके सुस्तृत जाना जाते थे नेश कर आपसे यहाँ पर किन निम्लिखित में से किसका प्रचीन भारत में भारत के आयुरुविज्ञान से सम्मधित किसका नहीं है यहाँ पर आपका देखिए तीन आपके चार आपसन है राइट अनसर यहाँ पर कौ था फलित जोतित से संभनित था कौण तो 334 प jullie का तो अधान चपडरक ठीक है चपडरक थे जो की फलित जोतित से संभनी में थे कालिदास और यह जो आप के थे किसके सांसन का में टी जंद होता हुपत्र सेक्ड के सांसन काल में थे डी नंबर निस्कर आप आपसे अधो लिकित में से कौन गुप्त कालिन स्वन मुद्रा है देखिए गुप्त काल में जो स्वन मुद्रा थी उसका नाम क्या होता था आपका अभी बताया था दीनार हुआ करता था लेकिन चांदी की मुद्रा को रूपयक बोलते थे नेश कहर आपसे कि गुप्त कालि प्रत्र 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 प्रत् वो आपके प्राक्त भासा बोलते थे बाल बिवा की प्रथा आरंब हुई थी बाल बिवा की प्रथा जो आरंब हुई थी वो आपकी का भुई थी आपसन आपका B आर्थात कुसान काल में हुई थी याद रखना कुसान काल में बाल विवाकी प्रता आरम हुई थी याद रखना बहुत ही अच्छा कोर्शन आपका है नेशकर आपसे सती प्रता का प्रतम अबिलेक साच प्राप्थ हुआ है तो सती प्रता का प्रतम अबिलेक साच कहां से हुआ है तो आपका 341 का ए अर्थात एरण अबिलेक से हुआ है अ पढ़ लीजिए, नगरों का क्रिमिक पतन किस काल की एक महत्तपूर्ण लिशेश्टा है, ठीके, तो क्रिमिक पतन जुआब का है किस काल में हुई थी, तो 323 को अपListen आपका यहां पर हो जाएगा एर्थात गुप्त काल में अए, ठीके, नगरों का क्रिमिक पतन हुआ था, नेसकर आपसे किस सासक वंस ने मंदिरों एवं ब्रामणों को सबसे अधिक ग्राम अंदान में दिया था किस वंस ने तो 344 का अपसन आपका यहाँ पर हो जाएगा ए नंबर गुप्त वंस ने दिया था नेसकर आपसे यहाँ पर ट्रिचीन भारत में किस वंस का सासन काल सोण यूग को आगया यह सोण यूग आपका कौन था आपका गुप्त काल को सोण यूग को आगया नेसकर आपसे यहाँ पर किनिमलिकित में सिक्किस काल को सोण यूग के नाम से जाना जाता है अपसन आपका यह हो जाएगा गुप्त काल को नेश कोशन आप से कह रहा है गुप्त युग में भूम राजसुक की दर क्या थी बहुत ही अच्छा कोशन आपका है पूछा गया था पिछली बार PCS में कि गुप्त युग में भूम राजसुक की दर क्या थी तो यह आपकी जो दर थी उपा चठा था नेशकर आपसे याप फर हिंदू विधिद्वारा मानने कर कितना था तो आपका ये था बी रंबर उपास का छटवाँ भाग वही कोश्चन आपका है बार-बार घुमा रहा है नेशकर आपसे कि प्रचीन भारत में प्रचीन भारत में सीचाई करको क्या काईते थे सीचायकर को सीचायकर को कहते थे हम लोग मतलब की उस समय के लोग कि विदक भागम क्या बोलते थे विदक भागम बोलते थे ठीके प्रचीन वाले लोग नेशकर आप से तीसरी सताब्दी में वारंगल प्रिसित था तो वारंगल प्रिसित के हो था आपका तिसी सताब्दी में तो आपसना आपका हुजागर C अर्था आतर लोहे के सयंत्रवा उपकरणों के कारण नेशकर आपसे तोर माण किस जाती दलका था ये बहुत कोशन आया है आपके इक्जाम में तो तोड मार किस जालके थे, किस जाती दलके थे, अप्षन आपका B, होडों से समंदित थे, ठीके, होड के समंदित थे, नेशकर आप से कहा जाता है कि सतरंज का खेल उद्भूत हुआ था, आथा जो सतरंज का खेल हुआ था, वो किस देश से आपके हुआ था, ठीके, आपक तक अच्छे से नहीं देखेंगे, तो आपका गुपत काल में 100% आपका confusion रहेगा, ठीके, कितना भी पढ़ लेंगे, हमने जो फर्स्ट पार्ट के लिंक दिया है, इस वीडियो के नीचे दे दिया है, साथ में आपो जो कह सकते हैं कि इसके अंसर की हैं, आपको इसी में मिल ज पीडियाप को हमारे टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीके फ्रेंज, तो हम लोग मिलेंगे एक नए वीडियो को साथ, तब तक के लिए धन्वाद, जय हिंज, जय भारत